हैं कि उनके जितने टीचर हैं और जितने स्टाफ हैं उन सभी का Vaccination वो लोग कराएंगे School खुलने से पहले, और उनको भी हम लोग फैसिलिटेट कर रहे हैं कि हमारे निकटतम सेंटर पर करा लें या वो प्रस्ताव देंगे तो हम लोग संबंधित विद्यालय में भी, निजी विद्यालय में भी अपनी मोबाइल टीम भेज करके हम लोग Vaccination करा देंगे। कार्ड के अलावा भी अन्य वैकल्पिक दस्तावेज मान्य हैं, पहचान पत्र मान्य है, उनका जो है राशन कार्ड का हो या पेंशन का कोई प्रपत्र हो या वोटर आईडी कार्ड हो जो अधिकांश लोगों के पास है, और उसके बाद भी अगर नहीं है तो उसको हम लोग अपने रजिस्टर में नोट करेंगे और हमारे जो कर्मी हैं वो उनको चिन्हित करेंगे। दे रहे हैं तो जो ओनर हैं Mall के या फिर जो मैनेजर हैं उसके या दुकान के जो हैं ओनर, वो लोग सुनिश्चित करेंगे और हम लोग कभी भी किसी भी समय उसको वेरीफाई कर सकते हैं। हम लोगों का आठ फ्लाइंग स्क्वाड है जो पूरे टाउन में घूम रहा है, तो किसी भी दिन हम लोग सभी दुकानें जो है उनका वेरीफाई कर सकते हैं। मोबाइल से मैसेज आता है कि आप Vaccination ले लिए हैं और या तो उनके पास सर्टिफिकेट होती है।
डोनेट कार्ट और वॉइस ऑफ स्लम जुड़कर दिल्ली और नोएडा के स्लम्स में गरीबों को फ्री ऑक्सीजन सप्लाईज प्रोवाइड करने का प्रयास कर रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाकर डोनेट कार्ट पे अभी डोनेट करें। इन गरीब परिवारों का सहारा बने।
बिहार में भले ही अनलॉक चल रहा है, लेकिन जो Mall हैं वो तभी पूरी तरह से खुल पाएंगे जब Mall के सभी स्टाफ का Vaccination हो जाएगा। पटना के डीएम ने जो जिस तरह से एक आदेश जारी किया उसमें सभी Mall के स्टाफ हैं उनका Vaccination जरूरी है, तभी पटना के कोई भी Mall खुलेंगे। हमारे साथ पटना के डीएम चंद्रशेखर जी हैं, हम उनसे बात करेंगे। सर, किस तरह का ये नियम है कि सभी Mall के जो स्टाफ है उनका Vaccination होगा तभी खुलेगा Mall?
ये हम लोगों ने लोगों की सुरक्षा के लिए, हम लोग देखते हैं कि Mall में भीड़ बहुत ज़्यादा होती है, तो उसको देखते हुए हम लोगों का है कि जो वहाँ काम करने वाले लोग हैं वो भी सुरक्षित रहें और वैक्सीनेटेड रहें और उनसे भी किसी को संक्रमण नहीं हो या उनको किसी अन्य से आने वाले विजिटर्स से नहीं हो, तो इसलिए ज़रूरी है कि वो सभी लोग वैक्सीनेटेड रहें। तो हम लोगों ने सभी वर्गों को इसमें शामिल किया है और इसमें जैसे इसके पहले हम लोगों ने व्यापारी व्यवसायी समूह जो था उन लोगों को किया है, हमारे डॉक्टर पैरामेडिकल स्टाफ्स वो थे, सभी शिक्षक को भी किया है, मीडिया के जो हमारे सभी मित्र हैं उन लोगों को भी हम लोगों ने किया है। और जो अभी हम लोग देखें नाई हैं हमारे जो बाल वगैरह बनाते हैं, सैलून उनका होता है, तो उनका भी बहुत क्लोज कांटेक्ट होता है लोगों से, तो उनके एसोसिएशन से बात करके हम लोगों ने उनका भी Vaccination जो है कराया है। अभी हमारा मोटर ट्रांसपोर्ट के जो हमारे ड्राइवर हैं, क्लीनर हैं, खलासी हैं, इन लोगों का भी कांटेक्ट होता है, जो लोग भी आते हैं बैठने गाड़ी में सवारी, तो उन लोगों का भी हम लोग करा रहे हैं अभी। तो इसी क्रम में हम लोगों ने Mall जो हमारे हैं वहाँ भीड़ बहुत होती है, तो वहाँ हम लोगों ने कहा है कि वो लोग अपने कर्मियों का, स्टाफ का ज़रूर Vaccination करा लें और उसके बाद ही ओपन करें लोग, और उन लोगों के कांटेक्ट में हम लोग हैं और उनकी सुविधा के अनुसार जहाँ भी वो लोग कराना चाहेंगे हम लोग उसको करा देंगे और उसके बाद फिर ओपन।
लेकिन कैसे ये वेरीफाई हो पाएगा कि Mall के सभी कर्मियों को टीका पड़ गया है कोरोना का?
हम लोग एक स्टिकर भी दे रहे हैं, तो जो ओनर हैं Mall के या फिर जो मैनेजर हैं उसके या दुकान के जो हैं ओनर, वो लोग सुनिश्चित करेंगे और हम लोग कभी भी किसी भी समय उसको वेरीफाई कर सकते हैं।
हम लोगों का आठ फ्लाइंग स्क्वाड है जो पूरे टाउन में घूम रहा है, तो किसी भी दिन हम लोग सभी दुकानें जो है उनका वेरीफाई कर सकते हैं। मोबाइल से मैसेज आता है कि आप Vaccination ले लिए हैं और या तो उनके पास सर्टिफिकेट होती है। हम लोग एक स्टिकर भी दे रहे हैं जिसमें कि सभी दुकानों पर जिनके सभी कर्मी वैक्सीनेटेड रहेंगे वो लोग उसको लगाएगा और दूसरों को भी प्रेरित करेगा, जो लोग दुकान में आएंगे, Mall में आएंगे, उनको भी प्रेरित करेगा कि आप भी टीकाकरण जरूर कराएं, क्योंकि कोरोना से बचाव का एकमात्र प्रभावी उपाय टीकाकरण ही है।
एक सवाल और है कि रिक्शा चालकों को भी चिन्हित करके कोरोना का टीका दिया दिया जाएगा, तो कैसे उसको चिन्हित कीजिए? कई रिक्शा चालकों के पास Aadhar Card भी नहीं है, तो कैसे होगा फिर ये?
हाँ, ये हम लोगों ने इस पर किया था, विमर्श किया था और इसमें हम लोग एक तो जो रिक्शा एसोसिएशन है, चालक एसोसिएशन है, उससे संपर्क में हैं हम लोग। दूसरा जितने हमारे रिक्शा स्टैंड हैं जगह जगह पर, वो भी हम लोग आइडेंटिफाई किए हैं। तो उन लोगों को जहाँ सुविधा होगी वहीं हम लोग, मोबाइल टीम हमारी है, वहाँ जा कर के उनका Vaccination करेगी, तीस मिनट तक उनको ऑब्जर्वेशन में रखेगी और हम लोग उन लोगों का भी करा देंगे और उसमें पहचान की कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग संपर्क में हैं उनके।
तो सेकंड Vaccination कैसे होगा जब Aadhar Card ही नहीं रहेगा, तो कैसे हो पाएगा उसमें?
हाँ, ये एक तो ये है कि Aadhar Card के अलावा भी अन्य वैकल्पिक दस्तावेज मान्य हैं, पहचान पत्र मान्य हैं, उनका जो है राशन कार्ड का हो या पेंशन का कोई प्रपत्र हो या वोटर आईडी कार्ड हो जो अधिकांश लोगों के पास है, और उसके बाद भी अगर नहीं है तो उसको हम लोग अपने रजिस्टर में नोट करेंगे और हमारे जो कर्मी हैं वो उनको चिन्हित करेंगे, वेरीफाई करेंगे, सत्यापित करेंगे और फिर वही कर्मी उस स्थल पर उनसे बोलेंगे कि अट्ठाईस दिन बाद या तीन महीने बाद जब भी हमारा होगा हम लोग आपका Vaccination यहाँ करेंगे। तो वो हमारे कर्मी पहचान करेंगे। किसी के पास अगर पहचान पत्र नहीं भी है तब भी हम लोग उसका टीकाकरण करेंगे, उसमें घबराने की बात नहीं।
कोई भी आइडेंटिटी होनी चाहिए।
हाँ, कोई भी आइडेंटिटी होनी चाहिए। और इवन अगर कोई नहीं भी है, जैसे फुटपाथ पर रहने वाले लोग हैं, अगर कोई नहीं है तब भी विभाग का प्रावधान है और हमारे कर्मी, सरकारी कर्मी कोई उनको पहचान करेंगे और उनका एक दस्तावेज बनाएंगे डिटेल, और उस आधार पर हम लोग उनको टीकाकरण करेंगे।
एक आखिरी सवाल, स्कूलों के लिए क्या कोई नया निर्देश आया है स्कूली बच्चों के लिए?
स्कूली बच्चों के लिए अभी कोई नया निर्देश नहीं है, लेकिन हम लोगों का प्रयास चल रहा है कि जितने हमारे शिक्षक हैं वो सभी लोग वैक्सीनेट हो जाएं। और हमारे ज़िले में लगभग अट्ठारह हज़ार सरकारी शिक्षक हैं और लगभग पंद्रह हज़ार लोगों को हम लोगों ने वैक्सीनेट कर दिया है। तीन हज़ार और बचे हैं, उसमें कई लोगों का विभिन्न कारण भी है, कुछ लोग पॉजिटिव आ गए थे तो तीन महीने बाद वो ले पाएंगे, लेकिन अन्य जो लोग हैं उनको हम लोग अगले एक से दो दिन में करा देंगे। हम लोग लगातार मॉनिटरिंग कर रहे हैं। इसी प्रकार जो प्राइवेट School हैं उनके एसोसिएशन के साथ, हमारे ज़िले में छः एसोसिएशन हैं प्राइवेट, उन लोगों के साथ हम लोगों ने जूम मीटिंग करके उनको कन्विंस किया है और वो लोग भी सहमत हुए हैं कि उनके जितने टीचर हैं और जितने स्टाफ हैं उन सभी का Vaccination वो लोग कराएंगे School खुलने से पहले, और उनको भी हम लोग फैसिलिटेट कर रहे हैं कि हमारे निकटतम सेंटर पर करा लें या वो प्रस्ताव देंगे तो हम लोग संबंधित विद्यालय में भी, निजी विद्यालय में भी अपनी मोबाइल टीम भेज करके हम लोग Vaccination करा देंगे।
यानी माना जाए कि School तभी खुलेंगे जब School के सभी शिक्षकों का Vaccination हो जाए।
ये कंडीशन हम लोग नहीं अभी कर रहे हैं, लेकिन हम लोगों का प्रयास यही है कि सभी शिक्षक और स्टाफ वैक्सीनेटेड हो जाएं तभी खुलेंगे, क्योंकि बच्चे हमारे वहाँ पहुँचेंगे और बच्चे बहुत ही सेंसिटिव होते हैं, तो स्कूल हमारा सुरक्षित रहे, हम लोग इसके लिए प्रयास कर रहे हैं।
धन्यवाद सर। तो काफ़ी अहम जानकारी डीएम साहब ने दी कि जो Mall है उसमें सभी कर्मचारियों का जब कोरोना का टीका हो जाएगा तभी Mall खुलेंगे और School में भी ये नियम लागू हो सकता है। फिलहाल ऐसा लागू नियम नहीं कर रहे हैं। इनका कहना है कि उसे कोशिश की जाएगी कि सभी शिक्षकों को Vaccination हो जाए, School के सभी कर्मचारियों का Vaccination हो जाए, तभी School खुले। सुजीत कुमार, Bihar Tak, पटना।